हाई फ्रेंट्स कविता हियर और वेलकम टो माई चानल सबका घर पे एक वेज़ दिश तो बनती है बट नॉन मेजिटीरियन के लिए तो वेज़ डिश तो स्लाइटली बोरिंग लगता है तो आज मैं बोरिंग वेज को इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए लेके आई हूँ डाबा स्टाइल का मिक्स वेज रेसिपी वेज रेसिपी करके इग्नोर मत करिये फुल वीडियो देखिये और मुझे कमेंट बॉक्स में आपका फीडबैक दीचिए तो चलिए आज का रेसि मुझर गार्लिक और हरी मेर्ची पैन में डो टेबल स्पून ओल लिया है उसमें एक तीस्पून जीरा और प्रश किया हुआ हरी मेर्च अद्रग और लस्रून डाल के बून लेंगे उसी के साथ दो मीडियम साइज चॉप किया हुआ प्यास इसे दो तिन मिनिट तक बून और उसके साथ मैंने एक टेबल स्पून गी डाला है दाट गिवस अ गुट टेस्ट अन अरोमा उसके उपर आदा टीस्पून नमक डाल देंगे अब बारी है मसाडी की एक टीस्पून हल्दी पाउडर देट टीस्पून दन्या पाउडर इसी दो सेकेंड तक बून लेंग इसके बाद लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून याद रहें मसाला दालते वक फ्लेम को लो कर लीजिए यह मैंने मीडियम साइज का तीन टोमैटो चॉट किया वालिया है इसे दो मिनिट तक सॉट कर लेंगे टोमैटो मैश होने तक फ्राइ करेंगे उसके साथ हब हम डाल एक देंगे वेजिस पहला हम डालेंगे क्यारेट किंक उसके ताइम लगता है ऐस वेल एस बीन्स साथ में थोड़ा पाने आड़ कर लेंगे और दो मिनिट के बाद गोपी और रोजन पीस और साथ में मश्रूम डाल के सॉट कर लेंगे और साथ में आदा कप पानी डाल के मिनिट तक पकाने के लिए छोड़ देंगे हाई फ्लेम में अच्छे से मिक्स होने के बाद एक उबाल आने के बाद इसको कवर करके कुख होने दीजिए पांच मिनिट के बाद स्वादन उसार नमक डाल देंगे हाई फ्लेम में हम उसको और दो मिनिट तक मिक्स करके पकाएंगे अब देखेंगे हमारा वेजिस तो रेडी हो गया है अब हम डालेंगे अब लास्ट इंग्रीडियंट औफ वेजिस ता इस पनियर विच गिवस ग कॉमिनिशन फो दर मिक्स पेच रसीपी इसको हलका सा सौट कर लेंगे अजवल एज मैंने यहां बठर डाला है ऑप्शिनल है चाहिए थो ले सकते अदवाइस नहीं कि यह करी के लिए अच्छा टेक्स्चर दे देता है उसी किसात मैंने थोड़ा बहुत कसूरी मिती स्प् कविच उम्मीद करते हूँ आपको यह रेसीपी पसंद आई रहेगी जरूर इसे ट्राय करिये और मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो और यूस्फुल हुआ तो प्लीस दू लाइक और आपके फ्रेंस और फामिली के साथ खender Key also don't forget to subscribe to my channel that is cook and bake with Kavita thank you for watching. See you soon in the next video. Cook & bake with Kavita